कहते हैं कि कल कभी नहीं आता, लेकिन कल कल आएगा। And I will clean the city up.
तो फाइनली दोस्तों आज इंडियन सिनेमा के बॉक्स ऑफिस किंग और बॉलीवुड के सुल्तान यानी कि सुपरस्टार Salman Khan की मच अवेटेड फिल्म Radhe your most wanted bhai को इंडियन सिनेमा घरों में और ओवरसीज में रिलीज कर दिया गया है। और दोस्तों इस फिल्म ने अपनी रिलीज के साथ ही इंडियन सिनेमा के कई सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया है और 2021 में रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म के साथ साथ बॉलीवुड की भी सबसे बड़ी फिल्म बनने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। और सुपरस्टार Salman Khan ने एक बार फिर से दिखा दिया है कि उनका स्टारडम किसी भी सुपरस्टार से कम नहीं है और सभी हेटर्स की बोलती बंद कर दी है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Radhe फिल्म के first day box office collections के बारे में और जानने वाले हैं दोस्तों कि Salman Khan सर की ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन कितने करोड़ की कमाई करने में सफल रही है और बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को कितने अच्छे रिव्यूज मिले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी सुपरस्टार Salman Khan सर के डायहार्ट फैंस है और उनकी फिल्म Radhe का इंतजार बेसब्री से कर रहे थे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों प्रभुदेवा के डायरेक्शन में बनने वाली much awaited action thriller film Radhe, जो कि एक कोरियन फिल्म आउटलॉज का ऑफिशियल रीमेक है। इस फिल्म के लीड में आपको बॉलीवुड के mega star Salman Khan sir, Disha Patani, Randeep Hooda और जैकी श्रॉफ जैसे टैलेंटेड एक्टर्स नजर आए हैं। वहीं इस फिल्म को 180 करोड़ रुपए के बजट में बनाकर तैयार किया गया है। इस फिल्म में आपको सुपरस्टार Salman Khan का वही पुराना स्वैग जो कि आप वांटेड में देख चुके हैं वो देखने को मिलने वाला है और साथ ही में उनका यूनिक एक्शन भी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों उनकी जोड़ी दिशा पाटनी के साथ काफी आउटस्टैंडिंग लग रही है। यही वजह है दोस्तों कि Salman Khan सर की इस फिल्म को पहले रिव्यूज में ही ऑडियंस ने पसंद कर लिया है और 2021 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बता दिया है। अगर बात करें हम लोग यहां पर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि कोरोना की वजह से यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तो उतनी स्क्रीन पर रिलीज नहीं हो पाई है, लेकिन उसके बावजूद भी दोस्तों ये फिल्म ऑल ओवर इंडिया में लगभग 2000 स्क्रीन पर रिलीज हुई है और इस फिल्म के जो शो है वो काफी कम है। उसके बावजूद दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 8 करोड़ रुपए की धमाकेदार ओपनिंग ली है और सभी हेटर्स की बोलती बंद करते हुए इस कोरोना काल में सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली बॉलीवुड फिल्म का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। वहीं दोस्तों इस फिल्म को ओवरसीज में काफी धमाकेदार ओपनिंग मिली है क्योंकि सुपरस्टार Salman Khan की वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी फैन फॉलोइंग है और इस फिल्म को गल्फ कंट्रीज में 700 स्क्रीन्स मिली है। ऑस्ट्रेलिया में इस फिल्म ने सबसे बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है और ऑस्ट्रेलिया बॉक्स ऑफिस पर अब तक रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म साबित हुई है और पद्मावत, बाहुबली और कई सारी बड़ी फिल्मों को भी इस फिल्म ने पीछे कर दिया है। यही वजह है दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को अपने पहले ही दिन लगभग 5 करोड़ रुपए की ओपनिंग मिली है। सऊदी अरेबिया, बहराइन और ओमान जैसी कंट्रीज में भी दोस्तों इस फिल्म को अपने पहले दिन 7 करोड़ रुपए की ओपनिंग मिली है। वहीं ईद होने की वजह से दोस्तों इस फिल्म को गल्फ कंट्रीज में टोटल 11 करोड़ रुपए की ओपनिंग मिली है। इसी के साथ दोस्तों यह फिल्म ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन 20 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन है वो रहा है 28 करोड़ रुपए का। बताते चले दोस्तों आपको कि यह फिल्म इंडिया में जी प्लेक्स पर भी ऑनलाइन रिलीज हुई है, जहां पर इस फिल्म की जो प्री सेल्स है वो वन मिलियन को भी क्रॉस करती हुई नजर आ रही है। यानी कि दोस्तों इस फिल्म का जो जी प्लेक्स पर अपने पहले दिन का कलेक्शन है वो लगभग पच्चीस करोड़ से ज्यादा का हो रहा है। इसी के साथ दोस्तों अट्ठाईस करोड़ पच्चीस करोड़ को जोड़ दिया जाए तो इस फिल्म का जो पहले ही दिन का बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन बनता है वो लगभग तिरपन करोड़ रुपए का हो रहा है। यानी कि दोस्तों सुपरस्टार Salman Khan की यह फिल्म अपने पहले ही दिन ब्लॉकबस्टर ओपनिंग लेने में कामयाब रही और सभी हेटर्स का मुंह बंद करते हुए हो जाती है बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और आपको क्या लगता है दोस्तों इस तरह के एक्शन वाली फिल्मों को अब सुपरस्टार Salman Khan सर को हमेशा करना चाहिए या नहीं, हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।